नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि UP Police Constable का जो आपका एग्जाम होने वाला है 27 और 28 को, तो उसके लिए आपको देखिए Safe Score कितना होगा और आपको इन 2-3 दिनों में क्या पढ़ना चाहिए कि आप मतलब मैक्सिमम स्कोर करें। और एग्ज़ाम में देखिए बहुत बार आपकी बहुत अच्छी प्रिपरेशन होती है और एग्ज़ाम में आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। पिछली बार बहुत ऐसे स्टूडेंट के साथ हुआ था। और नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट क्या पड़ेगा, पेपर अटैम्प्ट कैसे करना है, आपको किस सब्जेक्ट को पहले करना है, और आपको ये भी है कि क्या आप जो डाउट हो जिन क्वेश्चंस में या आप तुक्का मारने की कोशिश करें या ना करें, इसके बारे में पूरा इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। आप इस वीडियो को देख लीजिए, ज़्यादा बहुत बड़ी वीडियो नहीं होगी और आपको इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूँ इस वीडियो को मैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात है कि Safe Score कितना होगा। तो आप अभी इस चीज़ को इतना माइंड में मत लीजिए कि Safe Score कितना होगा। ये पूरा डिपेंड करता है कि पेपर का लेवल कैसा होगा। अगर देखिए पेपर पिछली बार की तरह ही आए, अगर एग्जाम सेम उसी लेवल का आएगा, तो जाहिर सी बात है कट ऑफ जो है लगभग उतनी रहेगी, थोड़ा बहुत कम होने के चांसेस हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं होगा, लगभग उतनी रहेगी। क्यों? क्योंकि देखिए एक तो पहली बात है जो एज क्राइटेरिया है वो उन्होंने एक साल का रिलीफ दे दिया, तो जो कुछ बच्चे जो सीनियर थे उन्होंने भी फॉर्म भरा है, तो समझ सकते हैं आप पिछली बार थोड़ा सा जो सीनियर स्टूडेंट्स थे वो नहीं थे, क्योंकि आपका एक साल का 18 से 22 था। इस बार क्या है 18 से 23 हो गया और सबको एक मतलब एक और मौका मिला है। तो कुछ बच्चे जो सीनियर थे जो प्रिपरेशन कर रहे थे वो भी इस कंपटीशन में आ गए हैं, तो थोड़ा सा वहाँ पे कंपटीशन बढ़ेगा, लेकिन इस कंपटीशन को बैलेंस कर लेंगे कैसे, क्योंकि पिछली बार वैकेंसीज थी लगभग 41,000, इस बार 49 के है, मतलब 48 49 समथिंग है। तो आप इसे समझ सकते हैं वैकेंसीज भी बढ़ी हैं, तो वहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं। बस यह है कि आप थोड़ी सी प्रिपरेशन अच्छी रखिए, क्योंकि देखिए जिन बच्चों की, जिन बच्चों ने अभी वो एग्ज़ाम दिया था जो पिछली बार वाला, इससे जो पहले हुआ था एग्ज़ाम हमारा जून वाला, तो उसमें जिन बच्चों का थोड़े नंबरों से रह गया या जो जिन बच्चों के साथ नॉर्मलाइजेशन वाला प्रॉब्लम हो गई, तो वो लोग की देखिए प्रिपरेशन भी अच्छी है और वो अच्छा स्कोर करेंगे, क्योंकि वैसे ही उसमें नहीं हो पाया। कुछ बच्चे जो फिजिकल में नहीं हो पाए वो भी अच्छा स्कोर करेंगे, तो वहाँ पे आपको उनसे कंपटीशन करना अगर आप पहली बार दे रहे हैं। अगर आप दूसरी बार दे रहे हैं तो आप अपनी प्रिपरेशन और अच्छी करके रखिएगा। प्लस यहाँ पे एक बात और आएगी, क्योंकि देखिए कुछ बच्चे जो वहाँ पे हैं जिन्होंने सिलेक्शन ले चुके हैं, क्योंकि उनका फिजिकल भी हो चुका है, लेकिन हुआ क्या है अभी तक मेडिकल वाला प्रोसेस पूरा क्लियर नहीं हुआ है, तो फॉर्म उन्होंने तब भी भरा होगा और वो चांसेस है, देखिए सभी लोग एग्जाम देने ना जाए, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं, बहुत बच्चे चांसेस हैं वो एग्जाम देने जाएंगे। और पिछली बार भी स्कोर उन्होंने अच्छा किया था, तो इस बार भी स्कोर बहुत कम करेंगे तब भी स्कोर अच्छा करेंगे। तो इसलिए अगर जब पहली कट ऑफ जाएगी तो वहाँ पे थोड़ा बहुत हाई जा सकता है, लेकिन उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर इनकी इधर से ज्वाइनिंग हो जाएगी तो फिर वहाँ पे वो जाएंगे ही नहीं, और अ, मतलब उनका पेपर देना बस खाली नाम का पेपर होगा, क्योंकि बाद में वो जाएंगे ही नहीं अगले प्रोसेस के लिए, फिजिकल के लिए। तो मेन तो ये है कि आप मान के चलिए कट ऑफ थोड़ी सी कम जा सकती है और डिपेंड करता है पेपर पे। तो आप अगर Safe Score चाहते हैं कितना मैं अटेम्प्ट करूं, तो मैं आपके लिए कहूँगा कि अगर टारगेट बना, अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो आप टारगेट बना के चलिए, कुछ भी नहीं, अगर पेपर सिंपल आए तो आप 100 क्वेश्चंस का टारगेट बना के चलिए, 95 टू 100 क्वेश्चंस अगर आप कर सकते हैं, कर पा रहे हैं तो बहुत ही अच्छा स्कोर है। लेकिन अगर पेपर टफ आ गया, कोई पोर्शन, जैसे पिछली बार हिंदी बहुत ईजी I थी, इस बार हिंदी बहुत अगर मान लीजिए टफ आ गई या रीजनिंग बहुत लेंथी आ गई, जैसा कि कई एग्जामों में हुआ है, तो अगर आ गया तो फिर आप ये बिल्कुल मायने मत रखिए कि 100 क्वेश्चन मुझे करने थे और ज़बरदस्ती में आप तुक्का मार दें या कुछ ज़्यादा अटैम्प्ट कर दें और वहाँ पे क्वेश्चन ज़्यादा गलत कर दें, तो ये काम आप मत करिएगा। अगर पेपर टफ है तो आप जितना है वहीं पे रहिएगा, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब बात करते हैं कि इन 2-3 दिनों में आपको क्या पढ़ना चाहिए। तो इन 2-3 दिनों में आप देखिए बाकी सब कुछ नहीं पढ़ सकते हैं कि ये सब कुछ मैं कर लूँ, क्योंकि 2-3 दिन में सब कुछ रिवाइज नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कोई भी टफ टॉपिक लेके अभी मत बैठिएगा कि कुछ मैं कोई जो टफ टॉपिक था जो मैंने पहले नहीं समझा था अब मैं समझ लेता हूँ, तो अभी आप समझेंगे तो थोड़ा सा कन्फ्यूज होंगे और माइंड पे प्रेशर भी बनेगा। अभी क्या करना है आपको, बस जो आपने पढ़ा हुआ है आपको रिवाइज करना है वो चीज़, और नई चीज़ में पढ़ना है तो करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए और यूपी जीके जो है वो पूरी कवर कर लीजिए। इसके देखिए यूपी जीके के लिए एक मैं पूरे निचोड़ वाली वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको एक ही वीडियो में सब कुछ मिल जाएगी, आज ही अपलोड भी हो जाएगी वो कुछ देर बाद में, तो आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। प्लस हिंदी में जितनी आप, जैसे आपने पहले वोकैब पढ़ी होगी जितनी भी चीज़ें, आप उनको एक बार रिवाइज कर लें। बाकी चीज़ वो चीज़ आप मत पढ़िए जो चीज़ आपको आती है, जैसे कि आप मुहावरे और उन सब में इतना टाइम मत लीजिएगा, आप राइटर्स जो हैं आप उनको याद कर लीजिए। प्लस जो आप, आप तत्सम तद्भव शब्द हैं आप उनको एक बार पढ़ लीजिए। बाकी जब जितनी भी वोकैब चीज़ें हैं और जिसमें थोड़े से डिफरेंस वाली चीज़ें हैं या जो समास वाली चीज़ें हैं और जो अलंकार और रस वाले हैं, तो आप उनको पढ़ लीजिए। उन वहाँ पे आप कोई क्वेश्चन कोई गड़बड़ मत करिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। हिंदी और यूपी जी के भी आप तैयार करिए। जीएस में आप और कोई पोर्शन मत पढ़िए, कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि अभी आप बहुत सिलेबस है ना, देखिए जितना पढ़ना होगा आपने पढ़ लिया है, अब उसको मत पढ़िए। और प्लस मैथ के लिए और रीजनिंग में आप इतना कर सकते हो, कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिसके क्वेश्चंस बहुत आते हैं और अगर आपको पता नहीं है या आपने थोड़ा सा बहुत पढ़ रखा है लेकिन आपको कन्फ्यूजन है तो आप उनको कर लीजिए। जैसे मैथ में आप बेसिक अपना सब कुछ कर लीजिए। देखिए टाइम डिस्टेंस अच्छा टॉपिक है, इससे क्वेश्चंस भी अच्छे आएंगे। तो अगर आप टाइम डिस्टेंस ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप परसेंटेज, रेशियो, एवरेज और आपका साझेदारी का एक क्वेश्चन आएगा, एलसीएम एचसीएफ का एक क्वेश्चन आएगा और रेशियो वाला वो जो परसेंटेज का सिंपल सा जो सॉल्व करते हैं वो सब क्वेश्चन आएंगे। मतलब आप ईजी ईजी मान के चलिए तो 10 क्वेश्चन बहुत ईजी आएंगे, 5 क्वेश्चन मॉडरेट होंगे और 5 क्वेश्चन थोड़े से लेवल अप होंगे, ठीक है। और उसमें एक दो क्वेश्चन बहुत टफ होंगे। तो आप मान के चलिए अगर ठीक ठाक आपने प्रिपरेशन करके मैथ में 15 आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। रीजनिंग में कुछ टॉपिक हैं जैसे कथन निष्कर्ष वाले हैं, आप उसको ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते, उसको आप ज़्यादा मत सोचिएगा कि कथन निष्कर्ष वाले में क्या होगा। आप जितने भी डायग्राम वाले क्वेश्चन हैं आप उनको कर लीजिएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आप एक काम कर सकते हैं, जो आपने एग्जाम दिए थे इससे पहले और थोड़े जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं जो 7 पेपर हुए थे, आप उनमें से अगर कोई एक दो पेपर है तो एक दो पेपर उसको सॉल्व कर लीजिए, पूरा पेपर, तो वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि पेपर आएगा कैसा। तो आप ये काम कर सकते हैं। तो एक वो काम कर लीजिए और दूसरा जो मैं बता रहा हूँ कि यूपी जी के और हिंदी कर लीजिएगा, आप इतना ही बस प्रिपेयर करिए। और कोई जो टॉपिक आपको डाउट है, जैसे कैलेंडर और क्लॉक्स वाले क्वेश्चन भी आते हैं, और कैलेंडर का कॉन्सेप्ट बहुत ही ईजी है, आप कुछ मत करिए, यूट्यूब पे बस सर्च कर लीजिए कैलेंडर टाइप्स क्वेश्चंस। वैसे एक दिनेश मिगलानी सर हैं, उनकी वीडियोस है कैलेंडर पे, बहुत ही अच्छी वीडियो है, मतलब लेकिन बहुत डीपली पढ़ा है उन्होंने, वो S S C C G L level का है, आपके लिए बहुत ज़्यादा डीपली नहीं पहुंचना होगा। अगर आपने पहले से कॉन्सेप्ट पढ़ रखे हैं तो सही है, अभी कुछ मत करिए क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा, अभी समझ नहीं पाएंगे। अगर टाइम हो तो आप कोई बिल्कुल उसे कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, नॉर्मलाइजेशन इफेक्ट कैसा होगा? जैसे अभी बताया जा रहा है कि जो क्वेश्चन आप गलत क्वेश्चन ज़्यादा करोगे तो नॉर्मलाइजेशन में आपको फ़र्क पड़ता है उससे। तो देखिए जो जेड स्कोर का जो फॉर्मूला है वहाँ पे कहीं पे भी फॉर्मूले में ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जिसमें गलत क्वेश्चन से फ़र्क पड़ता है। नॉर्मलाइजेशन का सिंपल जो एक कॉन्सेप्ट है वो एवरेज से होता है कि आपके उस शिफ्ट के अगर उन्होंने थाउजेंड स्टूडेंट्स का सैंपल ले रहे हैं या टेन थाउजेंड स्टूडेंट का सैंपल ले रहे हैं तो कितना उस, स्टूडेंट्स के एवरेज मार्क्स आ रहे हैं। अगर एवरेज मार्क्स कम आ रहे हैं तो उसका फॉर उसका फ़र्क पड़ता है। नॉर्मलाइज गलत क्वेश्चंस का वहाँ पे फ़र्क पड़ता है जब टाई केसेस होते हैं, जैसे दो स्टूडेंट्स टाई कर रहे हैं तो वहाँ पे जिसने ज़्यादा गलत किया होगा उसको वरीयता कम देंगे और जिसने कम गलत किया होगा उसको वरीयता ज़्यादा देते थे। बस यहाँ पे यूज़ होता है, वरना नॉर्मलाइजेशन का गलत क्वेश्चन करने का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। वैसे गलत क्वेश्चन आप कम करिएगा, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है, कौन सा पोर्शन पहले करना है और कौन सा पोर्शन बाद में करना है। इसमें भी बहुत डाउट होता है कि अगर आपने पोर्शन गलत चुन लिया स्टार्टिंग में ही तो आपका पूरा पेपर गलत हो सकता है। तो आप सोच के चलिएगा कि कौन सा पोर्शन आप करेंगे पहले। तो समझ के चलिए, जैसे मान लीजिए आपकी मैथ रीजनिंग बहुत अच्छी है, ठीक है, तो भी मैं कहूँगा कि आप मैथ या रीजनिंग से स्टार्ट मत करिएगा। आप या तो देखिए रीजनिंग से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन मैथ से स्टार्ट मत करिएगा। या तो मैथ देखिए यहाँ पे ईजी आती है आपको, देखिए दो बार में पेपर देना है, ये तो सिंपल बात समझ लीजिए, दो बार में पेपर देना है आपको। आप ये मत सोचिएगा कि मैं एक बार में मैथ के बीस के बीस क्वेश्चन करूंगा या पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन करूंगा, मैं दोबारा नहीं करूंगा। रीजनिंग में मैं जितने जाऊंगा कर लूंगा। आप ये समझ लीजिए, अगर देखिए आपकी बहुत अच्छी कमांड है, जैसे अगर आपने सीजीएल की प्रिपरेशन कर रखी है तो मैथ रीजनिंग पहले करिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। लेकिन अगर आपने आपकी मैथ उतनी अच्छी नहीं है या रीजनिंग में ठीक है, आप रीजनिंग में भी अपना अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो आप रीजनिंग से स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि रीजनिंग बस ये है कि रीजनिंग में आप टाइम बहुत दीजिए मत, क्योंकि बच्चों का प्रॉब्लम ये होती है कि उन्होंने एक घंटे में केवल रीजनिंग करी, तो यहाँ पे ये दिक्कत कर देते हैं कि मतलब कि बहुत कम क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया, तो ये मत करिएगा आप। तो हिंदी और जीके इसमें क्या है कि आपको बस क्वेश्चन देखना है, अगर आता है तो आप कर लेंगे, नहीं आता है तो आप छोड़ देंगे। तो हिंदी या जीके आप इस, इस अगर इस यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो सही रहेगा, ठीक है। लेकिन वही बात है कि अगर पेपर थोड़ा सा टफ आ जाए तो फिर वहाँ पे प्रॉब्लम होती है। तो आप क्वेश्चन करिएगा ऐसा कि पहली बार में आप जितना अटेम्प्ट कर सकते हैं, जो आपको ईजी लगता है, कि जो लगता है कि मुझे आता है, आप उतना कर लीजिए। मान लीजिए पहली बार में, दो बार में करिएगा पेपर, पहली बार में आपने किया, मान लीजिए आपने आप 60 क्वेश्चन कर पाए टोटल, पूरा पूरे पेपर में से 60 क्वेश्चन कर पाए या 70 क्वेश्चन कर पाए। फिर आप दूसरी बार में जाइएगा। देखिए पहली बार में जो ये 70 क्वेश्चन करेंगे आप बहुत ही स्पीड से करेंगे, क्योंकि आप वही क्वेश्चन करोगे जो आप जिसमें आपको पता है। तो अब इसमें कुछ भी हो सकता है, हिंदी के बहुत पोर्शन हो सकता है, रीजनिंग बहुत पोर्शन हो सकता है, और इधर हमारा जो जीएस है वहाँ का ही पोर्शन हो सकता है, मैथ का ही पोर्शन हो सकता है। कुल मिला के आप मतलब 70 क्वेश्चन आपने स्पीड में कर लिया। अब बात आती है आप दोबारा अब आइएगा, ठीक है। दोबारा आने पे क्या है, दोबारा आप आके देखिएगा जो पोर्शन में आप बहुत अच्छे हो और वहाँ आपने क्वेश्चन कम कर रखे हैं, अब वहाँ पे टाइम लगाइएगा। तो अगर आप 15 20 या 25 क्वेश्चन कर लेंगे तो बहुत सही है। लास्ट के टाइम पे आप 5-10 क्वेश्चन अगर बढ़ा लेंगे तो लगभग 100 क्वेश्चन तक आप पहुंच जाएंगे और इजीली आप पहुंच जाएंगे और आपको यहाँ पे टाइम लॉस नहीं होगा, किसी क्वेश्चन में अटकना नहीं है। और दूसरी बात है, O M R सीट भरने में बहुत बच्चों को प्रॉब्लम होती है। तो ओ एम आर सीट भरने के लिए सबसे अच्छा जो तरीका है वो ये है कि आप 20-20 क्वेश्चन के सेट बना के आप कर सकते हैं कि एक बार आपने 20 क्वेश्चन कर लिए 1 टू 20, उसके बाद 20 क्वेश्चन के साथ साथ गोले भर लिए। ऐसा मत करिएगा एक क्वेश्चन करिए फिर पेन उठाया फिर उसको भर रहे हैं, फिर एक क्वेश्चन किया फिर एक क्वेश्चन, इसमें टाइम बहुत जाता है। और ये तो बिल्कुल मत करिएगा सारा क्वेश्चन एक बार कर लिया बाद में हम उसको गोला भरेंगे, तो बहुत बार तो पेपर ही छूट जाता है आपका। तो आप यही करिएगा 20-20 क्वेश्चन का सेट बना लीजिए, या तो ऐसा कर लीजिए कि आप एक पोर्शन पूरा कर लीजिए, जैसे पूरा आपने रीजनिंग कर लिया उसके बाद भर रहे हैं, या पूरा मैथ कर लिया आपने तब भर लिया, पूरा हिंदी कर लिया तो आपने गोला भर लिया, ये भी कर सकते हैं। लेकिन आप मेरा जो सबसे अच्छा तरीका है जो मैं प्रेफर करता हूँ, आप 20-20 क्वेश्चन के सेट बना लीजिए कि 20-20 क्वेश्चन या 25-25 क्वेश्चन मैं जब कर लूँगा, मेरे 1 से 25 क्वेश्चन हो जाएंगे। अब उसमें मैंने जितने क्वेश्चन करे हैं, हो सकता है मैंने बीच में 5 छोड़ दिए, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं। मैं 1 से 25 क्वेश्चन जब कर लूँगा तो मैं 1 से 25 तक के जितने मैंने क्वेश्चन करे हैं उन सबके गोले भर लूँगा। गोला भरना थोड़ा सा ध्यान से भरिएगा कि कहीं जो क्वेश्चन आपने छोड़ा है उसका गोला भर लीजिएगा, तो इसमें भी बहुत बार गलती हो जाती है। तो ये क्लियर हो गया। तुक्का मारना सही होगा या नहीं होगा? तो देखिए जिन क्वेश्चंस में अगर आप दो ऑप्शन नेगलेक्ट कर ले रहे हैं, जैसे कि दो आपको कोई क्वेश्चन ऐसा आया कि आप बताइए पृथ्वी से लेके मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि सूरज तक की डिस्टेंस कितनी है, तो अब उसमें दो ऑप्शन, एक आ गया, एक मान लिया जाए कि 1800 किलोमीटर और एक आ गया, मतलब ऐसा दो ऑप्शन आ गए जिसको आपको लगता है कि हाँ ये दो तो नहीं हो सकते हैं, इन दो में कन्फ्यूज़न है। तो अगर जब दो में कन्फ्यूज़न हो तभी आप चांस लीजिएगा। लेकिन अगर आपको चार ऑप्शन आ रहे हैं और चार में आपको कुछ भी नहीं पता, जैसे मान लीजिए कुछ उसने पूछ दिया कि ये अनु, अनुसंधान केंद्र कब इस्टेब्लिश हुआ था, अब आपको कुछ उसके बारे में पता ही नहीं है, उसने चार ऑप्शन दे रखे हैं 47, 48, 49, 50, ऐसे अगर कुछ भी दे रखा है ऑप्शन, अब आपको कुछ भी आइडिया नहीं है, तो ऐसे क्वेश्चन को आप मत अटेम्प्ट करिएगा। जिन क्वेश्चन में थोड़ा बहुत भी अगर आइडिया है, जैसे दो ऑप्शन आप नेगलेक्ट कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए उन्होंने पूछा कि महात्मा गांधी ने ये आंदोलन कब चलाया था, अब एक ऑप्शन दे रखा है कि 1800, तो आपको पता है कि 1900 के बाद तो गांधी जी आए थे, और एक ऑप्शन दे रखा है कि 1947 के बाद या उन्नीस टाइम पे। तो कुछ ऐसा करके आप दो ऑप्शन नेगलेक्ट कर लें तो आप उन दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन में आप चांस ले सकते हैं। लेकिन अगर दो ऑप्शन आप नेगलेक्ट नहीं कर पा रहे, मान लीजिए एक ही ऑप्शन नेगलेक्ट किया, तो सीधी बात है प्रोबेबिलिटी आपकी थर्टी थ्री परसेंट जो है आपकी प्रोबेबिलिटी सही होगी, वैसे आपकी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी होगी। तो जब फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी होगी तभी आप चांस लीजिएगा उस क्वेश्चन पर तुक्का मारने के, चांसेस तभी होंगे कि आप क्वेश्चन वो सही करेंगे, ठीक है। अब ये लास्ट बात है कि अगर पेपर टफ हो जाए, टफ आ जाए तो आपको उस टाइम पे क्या करना है। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, अगर पेपर टफ आ जाए तो आपको करना क्या है उस टाइम पे, अपने अटेम्प्ट्स थोड़े से कम रखिएगा। वहाँ पे होगा क्या, अच्छा देखिए पेपर जिसका टफ आएगा नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज़्यादा इफेक्ट उसको मिलेगा, सबसे ज़्यादा फायदा उसका होता है अगर पेपर टफ आए। पेपर आपका अगर ईजी आया तो नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज़्यादा लॉस होगा। अब इसको अब पिछले वाले एग्जाम से मत कनेक्ट करिए, क्योंकि वहाँ पे तो उन्होंने टाइम पीरियड का ले लिया। और ये समझिए जो पहले शिफ्ट में जिनका एग्जाम है उनको नॉर्मलाइजेशन में हमेशा बेनिफिट मिलता है, क्योंकि उनके पास कोई रेफरेंस नहीं होता कि पेपर कैसा आएगा। मान लीजिए पेपर अचानक टफ आ जाए तो बाकी जो शिफ्ट वाले हैं उनको थोड़ा सा फायदा हो जाता है कि हाँ पेपर टफ आ रहा है, थोड़ा सा कुछ अपनी स्ट्रेटजी चेंज कर लो कि अटैम्प्ट कितने रखने हैं। लेकिन पहले जो शिफ्ट में पेपर देते हैं उनको इतना आइडिया नहीं रहता, तो इसलिए पहले शिफ्ट वाले को थोड़ा सा नॉर्मलाइजेशन में बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो ये पूरा इस वीडियो में जितने भी डाउट्स थे वो मैंने क्लियर करे हैं। अगर अभी भी कोई डाउट्स रह गया हो या कुछ अगर पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ लीजिए मुझसे, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल जारी रखिए। और अभी कुछ देर बाद ही यूपी जीके की एक पूरी निचोड़ वाली वीडियो आएगी जिसमें पूरा जीके कंप्लीट होगा यूपी का। अब पता नहीं कितने मिनट की वीडियो बनेगी, लेकिन आप उसे एक बार देख लीजिएगा और एग्जाम देने से पहले एक बार देख लीजिएगा। आपके यूपी जीके से कोई जो भी क्वेश्चन आएगा वो नहीं मतलब गलत हो सकते हैं, ठीक है। और जितना हो सकेगा मुझसे मैं उतना कर दूंगा आपके लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।